नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ASV SUPPORT. दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं dogecoin के बारे में कि इसका प्राइस कितना तक जा सकता है। दोस्तों dogecoin अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, क्यों ट्रेंडिंग में चल रहा है तो इसके बारे में आपको मैं कंप्लीट मैं बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों dogecoin जो है एक मीम कॉइन है। dogecoin अभी ट्रेंडिंग में है, क्यों है? इसको इलॉन मस्क प्रमोट कर रहे हैं। dogecoin को इलॉन मस्क इसको प्रमोट कर रहे हैं, जो कि वर्ल्ड के थर्ड रिचेस्ट पर्सन है। उसके बाद dogecoin इस मंथ के लास्ट तक 40 से पचास बावन तक, 40 से बावन तक, 40 से 52 तक जा सकता है अगर बीटीसी का प्राइस पंप करता है तब। अगर bitcoin का, अगर bitcoin का प्राइस पंप करता है तब, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। साथ ही dogecoin थर्ड जून को कॉइन बेस प्रो पे, जो कि एक ट्रेडिंग एक्सचेंज है, उस पर लिस्टिंग हुआ, जो कि Wazirx के जैसा एक ऐप है, coin base pro trading exchange है, उस पर ये लिस्टिंग हुआ है। उसके बाद अगर ये dogecoin coin base app पे अगर लिस्टिंग होता है, जो कि कॉइन बेस प्रो का मेन ऐप है, कॉइन बेस, कॉइन बेस प्रो का मेन जो ऐप है वो है कॉइन बेस। अगर उस पे कॉइन बेस पे ये लिस्टिंग होता है तब इसका प्राइस जो है उसमें देख सकते हैं, एक बड़ा प्राइस देख सकते हैं। अगर वहां क्या होगा कि जब प्राइस वहां आपका पंप इसके ऊपर करेगा, जब वहां वॉल्यूम बढ़ेगा, जब उसका वॉल्यूम वहां से बढ़ेगा तब निश्चित वहां प्राइस जो है सो इसका निश्चित पंप करेगा। और ये कॉइन बेस जो है बड़ा ट्रेडिंग एक्सचेंज है। दोस्तों उसके बाद हम जानेंगे कि मीम कॉइन का प्राइस किसके ऊपर डिपेंड करता है, पंप या डंप करना। मतलब कि कोई भी बड़ा सेलिब्रिटी है उसके बारे में अगर पॉजिटिव या नेगेटिव जब उसका ट्वीट आता है तो प्राइस का निश्चित है कि प्राइस यहाँ पंप करेगा। अगर पॉजिटिव न्यूज आता है, पॉजिटिव ट्वीट आता है तो निश्चित है कि प्राइस जो है पंप करेगा। अगर नेगेटिव न्यूज आता है तो वहाँ जो है प्राइस आपका डंप करेगा, मतलब कि नीचे जाएगा। साथ ही जानेंगे कि इलॉन मस्क का ट्वीट आते ही प्राइस क्यों बढ़ता है। दोस्तों अगर इलॉन मस्क का पॉजिटिव ट्वीट आता है तो इसलिए बढ़ता है क्योंकि इलॉन मस्क वर्ल्ड के थर्ड रिचेस्ट पर्सन है। तो जो भी बड़े-बड़े सेलिब्रिटी होते हैं उनके, उनका ट्वीट बहुत ही मायने रखता है। जो भी बड़े-बड़े सेलिब्रिटी होते हैं उनका ट्वीट बहुत ही मायने रखता है। दोस्तों अगर, अगर dogecoin को टेस्ला कंपनी एक्सेप्ट करती है पेमेंट के लिए तो इसका प्राइस जो है वन डॉलर हिट कर सकता है।
अगर एक्सेप्ट करती है तब टेस्ला कंपनी। दोस्तों टेस्ला एक इलेक्ट्रिक कार कंपनी है, तो चलिए इसके बारे में हम, हम जानते हैं। दोस्तों टेस्ला एक इलेक्ट्रिक कार कंपनी है जिसके सीईओ हैं इलॉन मस्क, जिसके सीईओ हैं Elon Musk. Elon Musk Dogecoin को क्यों प्रमोट कर रहे हैं? अब क्वेश्चन ये आता है कि इलॉन मस्क dogecoin को क्यों प्रमोट कर रहे हैं। दोस्तों किसी भी मीम कॉइन को, दोस्तों किसी भी मीम कॉइन के डेवलपर अपने कॉइन को प्रमोट कराने के लिए बड़े-बड़े सेलिब्रिटी को प्रमोट करने के लिए एक बड़ा रकम देते हैं, बड़ा रकम देते हैं, उनके माध्यम से ये प्रमोट होता है। dogecoin को प्रमोट के लिए एक बड़ी रकम मिलती है बड़े-बड़े सेलिब्रिटी को। उसके बाद हम जानेंगे कि dogecoin में कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहिए। दोस्तों अब आपके दिमाग में ये बात आता होगा कि dogecoin में कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहिए। दोस्तों अपने पोर्टफोलियो का टेन परसेंट आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, अपने पोर्टफोलियो का टेन परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए। मान लेते हैं अगर आपके पास हंड्रेड रुपया है तो उसमें से आपको दस परसेंट ही, मतलब कि दस रुपया ही आपको इन्वेस्ट करना है। अगर आप crypto मार्केट में नए ट्रेडर हैं, न्यू ट्रेडर हैं, तो आपको पहले पेपर प्राइस एनालिसिस करना है, कब कितना प्राइस पंप कर रहा है, कितना डंप कर रहा है, इसका वहां से आपको अनुभव होगा। जब उस चार्ट को आप लिखेंगे, कंप्लीट प्राइस को लिखेंगे कि कब कितना बढ़ रहा है, कब कितना घट रहा है, कब मार्केट जब क्रैश होता है तो कितना डंप करता है, तो इसके अकॉर्डिंग आप उसके बारे में अनुभव कर पाएंगे। तो इस तरह से आप इन्वेस्ट कीजिए। सबसे पहले पेपर एनालिसिस कीजिए, उसके बाद जब यहाँ से आपका अनुभव बढ़ता है तब उसमें कुछ अमाउंट आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोचिए। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए एवं चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।